नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का है। स्वागत है आपका study iq एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। जुडिशरी की सीरीज में हम करेंगे Minerva Mills versus Union of India 1980 का केस। लैंडमार्क जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट की। केशवानंद भारती के बाद कहा जाता है ये one of the most landmark judgment है। केशवानंद भारती तो जैसा कि आपने देखा बहुत फेमस जजमेंट है। उसके बाद Minerva mills आती है जिसमें basic structure doctrine को फर्दर इलेबोरेट किया जाता है। साथ ही साथ कोर्ट जो है वो फंडामेंटल राइट्स और डीपीएसपी के रिलेशंस को फिर से रिवाइव करती है। तो जानते हैं क्या हुआ था इस केस में। अगर आप स्टेट जुडिशरी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इसके कोर्सेज आप हमारे यहाँ से परचेज कर सकते हैं। ये कोर्सेज Prelims Mains दोनों को ध्यान में रखते हुए डिजाइन किए गए हैं। कोर्सेज के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, यहाँ से आप इनको परचेज कर सकते हैं। साथ ही साथ आप मेरे टेलीग्राम चैनल को at the rate Kapil live के थ्रू ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी। आप मुझे at the rate Kapil Sikka Twitter handle पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि ऐसा क्या हुआ था Minerva Mills Case में जिससे कोर्ट को ये डिसीजंस देने पड़े। बात है 1979-1980 की। मिनर्वा मिल एक मिल है, मिल हुआ करती थी बैंगलोर के आउटस्कर्ट्स पे। इसको गवर्नमेंट ने नेशनलाइजेशन या नेशनलाइज करने की कोशिश की। अब उस नेशनलाइजेशन में मिनर्वा मिल के जो ओनर्स थे उनको इश्यूज हुए, वो कोर्ट चले गए। ये एक दूसरा मुद्दा, ये मुद्दा चलता रहा लंबे समय तक। अब उसके बाद जब फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट आता है इमरजेंसी के टाइम में, उसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी पार्लियामेंट ने कुछ ऐसे अमेंडमेंट्स किए, जैसा कि हम जानते हैं forty second amendment almost two third of the constitution बदल चुका था। इसमें कुछ अमेंडमेंट्स ऐसे थे जो 73 में जो डिसीजन दिया था केशवानंद भारती में, जिसमें कहा गया था कि basic structure doctrine को आप विशिएट नहीं कर सकते, उसको विशिएट कर रहे थे। 368 में क्लॉज 4 क्लॉज 5 जोड़ा गया और ये कहा गया कि पार्लियामेंट के पास अनलिमिटेड पावर हो गई है इस कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने की। साथ ही साथ ये जो पावर है इसे कोई चेक नहीं कर सकता, इस पर कोई जुडिशियल रिव्यू नहीं बैठ सकता। इसके अलावा जो दूसरा अमेंडमेंट जो फेमस जो यहाँ पे कोर्ट पे पहुंचा, जिसमें कोर्ट पे चर्चा हुई, वो ये था कि डीपीएसपी को सुप्रीम बना दिया और फंडामेंटल राइट्स 14 एंड 19 को सबसर्वेंट बना दिया। तो जैसा कि आप देख रहे हैं <clears throat> आर्टिकल 13(1)(c जो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से आया, ये कहता है कि, कहता था, अब तो बचा नहीं, कहता था कि आपके डीपीएसपी जो हैं उनको इंप्लीमेंट करने के लिए अगर 14 और 19 को विशिएट करना पड़े तो किया जा सकता है। 368 ये कहता है कि गवर्नमेंट पार्लियामेंट के पास पूरी पावर है कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने की, और इससे अगर basic structure doctrine हैम्पर होता है तो होने दो। ये दोनों बातों को लेके कोर्ट जाना पड़ा। इसमें फिर से वही फेमस वकील जो विश्व प्रख्यात हो चुके थे उस समय, नानी पालकीवाला, एन पालकीवाला आज भी विश्व प्रख्यात हैं, ये गए, पिटीशन फाइल किया और कोर्ट के सामने कुछ इन्होंने बातें रखी पिटीशन में। अब वो पिटीशन की अगर आप बातें देखेंगे तो वो क्या कहती हैं, वो कहती हैं कि सबसे पहली चीज, पार्लियामेंट के पास अनफेटर्ड पावर्स नहीं है अमेंडमेंट की।
पार्लियामेंट क्या है? पार्लियामेंट एक क्रिएचर है कॉन्स्टिट्यूशन की, जबकि यहाँ पे पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूशन की मास्टर बन रही है। आर्टिकल 368 4, 368 5 अगर आप देखेंगे तो एक तरह से यही कहता है कि पार्लियामेंट सुप्रीम है और कॉन्स्टिट्यूशन अपनी पावर डिराइव कर कर रहा है पार्लियामेंट से। जबकि नानी पालकीवाला ने कोर्ट में जाके कहा कि ऐसा बिल्कुल नहीं है, पार्लियामेंट क्रिएटर नहीं है, <clears throat> कॉन्स्टिट्यूशन क्रिएटर है। कॉन्स्टिट्यूशन बड़ा है, सुप्रीम है, पार्लियामेंट को कॉन्स्टिट्यूशन ने बनाया है और पार्लियामेंट को सारी पावर्स कॉन्स्टिट्यूशन देता है, तो पार्लियामेंट कभी भी कॉन्स्टिट्यूशन से ऊपर नहीं जा सकती। साथ ही साथ जो केशवानंद भारती में basic structure doctrine की बात कही गई थी, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट उसको विशिएट किया गया, तो यही कहा कि my lord forty second amendment को आप नल एंड वॉइड कीजिए। और इसके अलावा जब आर्टिकल 14 और आर्टिकल 19 को निगेट किया जा रहा है डीपीएसपी के थ्रू, तो वो भी गलत है, क्योंकि आर्टिकल 13 क्लियरली फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्शन देता है और कहता है कि पार्लियामेंट ऐसा कोई भी लॉ नहीं पास कर सकती जो लोगों के फंडामेंटल राइट्स छीन ले। और ऐसा यहाँ हो रहा था कि डीपीएसपी को इंप्लीमेंट करने के लिए 14 और 19 को निगेट किया जा रहा था, और ये किया जा रहा था आर्टिकल 31 सी के थ्रू, जिसे इंदिरा गांधी गवर्नमेंट ने फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से इंसर्ट किया था। कोर्ट ने इन सारी चीजों को बहुत गहराई से पढ़ा। कोर्ट ने पुरानी जजमेंट भी देखी केशवानंद भारती की, और कोर्ट का भी यहाँ पे डिसीजन ऑलमोस्ट सेम था जो केशवानंद भारती में था। कोर्ट ने सबसे पहले कहा कि पार्लियामेंट जो है वो सुप्रीम नहीं हो सकती, क्योंकि पहले कॉन्स्टिट्यूशन आया, कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू पार्लियामेंट बनी, तो इसलिए हम यहाँ पे सुप्रीम मानेंगे कॉन्स्टिट्यूशन को, तो कॉन्स्टिट्यूशन आपका सुप्रीम माना जाएगा उस कॉन्टेक्स्ट में। कॉन्स्टिट्यूशन क्रिएटर है, पार्लियामेंट क्रिएचर है, ठीक है, तो पार्लियामेंट एक बॉडी क्रिएट की गई है कॉन्स्टिट्यूशन द्वारा। साथ ही साथ कोर्ट ने कहा कि जुडिशियल रिव्यू की जो पावर आपने हमसे 68 क्लॉज 4 और 5 में छीन ली है अमेंडमेंट के द्वारा, ये हम नल एंड वॉइड करते हैं इस अमेंडमेंट को। इसका मतलब कि जुडिशियल रिव्यू जो है वो बेसिक स्ट्रक्चर है कॉन्स्टिट्यूशन का। तो यहाँ पे बेसिक स्ट्रक्चर की डेफिनेशन में कोर्ट ने एक और इंस्टेंस जोड़ दिया। एक चीज और कोर्ट ने बहुत क्लियर कर दी जो अभी तक कई बार स्टैंड चेंज किया जा सक जा चुका था। अगर आप देखें <clears throat> शांति प्रसाद केस से लेके Minerva Mills Case तक बहुत बार कोर्ट की जो जजमेंट थी वो क्लियर क्लैरिटी के साथ नहीं आई थी कि डीपीएसपी सुप्रीम है या फंडामेंटल राइट सुप्रीम है। हर जगह यही माना जाता था कि फंडामेंटल राइट सुप्रीम है। यहाँ पे कोर्ट ने एक बहुत क्लियर बात कह दी कि फंडामेंटल राइट्स और डीपीएसपी के बीच में एक एक हारमोनियस कंस्ट्रक्शन होना जरूरी है। ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है और एक ही कॉइन के दो साइड्स हैं, दोनों का इंप्लीमेंटेशन उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना इंडिविजुअली एक दूसरे का है। तो आप जब भी फंडामेंटल राइट्स को इंप्लीमेंट करें, कोशिश करें कि डीपीएसपी इन्फ्रिंज ना हो, डीपीएसपी का भी ध्यान रखा जाए। और जब जब आप डीपीएसपी इंप्लीमेंट करने जा रहे हैं तो कोशिश करें किसी के फंडामेंटल राइट्स इन्फ्रिंज ना हो।
यहाँ पे कोर्ट ने ये कह दिया कि दोनों इंपॉर्टेंट है हमारे इस कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट के लिए, सोशियो इकोनॉमिक बेनिफिट्स के लिए। तो जितना महत्व आप फंडामेंटल राइट्स को देते हैं उतना ही महत्व आप डीपीएसपी को भी दीजिए और डीपीएसपी को भी साथ ही साथ इंप्लीमेंट कीजिए। मेक श्योर कीजिए कि किसी के फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो विशिएट नहीं हो रहे हैं। तो यहाँ पे कोर्ट ने क्लियरली 368 क्लॉज 4 क्लॉज 5 दोनों को वॉइड कर दिया, हटाने की बात कर दी। 31C की भी पावर को निगेट कर दिया, 31C को एकदम डिलीट करने की बात कर दी। कहा ये 31C जो है एक तरह से फ्रॉड है, 31C के तहत आप लोगों के फंडामेंटल राइट्स छीन रहे हैं। और उसके बाद फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट में आप देखेंगे, वैसे फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट में काफी चीजें बदली जा चुकी थी, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट में इसको 300 ए में साथ में जोड़ दिया गया था। तो यहाँ पे कोर्ट 1980 में बोल चुका है कि फंडामेंटल राइट डीपीएसपी दोनों ही इंपॉर्टेंट है कंट्री के सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए। पार्लियामेंट की ड्यूटी है, गवर्नमेंट की ड्यूटी है कि वो दोनों के इंप्लीमेंटेशन को हैंड इन हैंड लेके चले। साथ ही साथ जुडिशियल रिव्यू बेसिक स्ट्रक्चर है और कोर्ट के पास जुडिशियल रिव्यू करने की पावर है और पार्लियामेंट के पास लिमिटेड पावर है अमेंडमेंट की, यानी वो पावर है बेसिक स्ट्रक्चर। बिना बेसिक स्ट्रक्चर को विशिएट किए पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड कर सकती है, लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर को चेंज नहीं कर सकती। हमारी UPSC IAS pre cum mains के स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल हैं। ये कोर्सेज आप 50% फ्लैट डिस्काउंट के साथ परचेज कर सकते हैं। ये studyiq dot com और हमारे ऐप के थ्रू एक्सेस किए जा सकते हैं। आशा करता हूँ सीरीज आपको अच्छी लग रही होगी। इस तरह के और केसेस हम लाते रहेंगे, समय समय पे और ऐसे अपडेशंस आते रहेंगे। जुड़े रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगली बार। तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.